शुक्रवार को निगम भिलाई के मोर मकान मोर आस योजना के तहत किराए पर रहने वाले लोगों, दिव्यांगों एवं बुजुर्गों के लिए आवास उपलब्ध कराने हेतु पंजीकृत हितग्राहियों को लॉटरी के माध्यम से आवास आवंटित किए गए।
बीते दिनों निगम भिलाई द्वारा मोर मकान मोर चिन्हारी योजना के तहत उन हितग्राहियों को आवास उपलब्ध कराए गए थे, जिनके आवास विभिन्न विकास कार्यों के दौरान प्रभावित हुए थे। उसके बाद शुक्रवार को मोर मकान मोर आस के तहत दिव्यांग, बुजुर्ग एवं किराए में रहने वाले लोगों को आवास उपलब्ध कराने को लेकर लॉटरी निकाली गई, जिसमें वह हितग्राही शामिल थे जिन्होंने पूर्व में इस योजना के तहत आवास पाने के लिए आवेदन किया था एवं उसकी धरोहर राशि जमा करा दी थी। इस लॉटरी सिस्टम में दिव्यांगों और बुजुर्गों के लिए प्रथम तल पर मकान उपलब्ध कराए गए हैं एवं अन्य हितग्राहियों को अन्य तलों पर मकान उपलब्ध कराए गए हैं। अब निगम क्षेत्र में रहने वाले किराएदारों के पास भी अपने मकान होंगे, जिनसे उनकी भी पहचान सुदृढ़ हो पाएगी। मोर मकान मोर आस योजना के तहत लॉटरी के माध्यम से आवास उपलब्ध कराने की प्रक्रिया को नगर पालिक निगम भिलाई के जनसंपर्क अधिकारी पीसी सारवा ने न्यूज़ टीम को बताया है।
देखिए, मोर आ, मकान मोर आस के तहत में आज जो है आवास आवंटन की प्रक्रिया प्रारंभ हुई है और जिसमें जो पात्र हितग्राही हैं जिन्होंने अंशदान की राशि जमा की थी उनको लॉटरी में शामिल करते हुए आवास आवंटन की प्रक्रिया जो है की जा रही है। माननीय महापौर जी, माननीय आयुक्त महोदय ने जो है लॉटरी सिस्टम को जो स्टार्ट करवाया, शुभारंभ करने के बाद में जो ऐसे डिसेबल लोग थे उनको जो है सबसे पहले लॉटरी में शामिल करते हुए और सीनियर सिटीजन को लॉटरी में शामिल करते हुए उनको जो ग्राउंड फ्लोर मिलना है जो नियम के तहत में उसकी प्रक्रिया जो है वो की। उसके बाद में जो बाकी और व्यवस्थाएं हैं उनको आवास आवंटन की प्रक्रिया जो है की जाएगी।
प्राप्त जानकारी के अनुसार अब भी निगम क्षेत्र में हितग्राहियों के लिए आवास उपलब्ध हैं, जिसे आने वाले समय में पुनः इस प्रक्रिया के माध्यम से दोबारा बचे हुए हितग्राहियों का चयन करके उन्हें आवास उपलब्ध कराया जाएगा। ग्रैंड एशियन न्यूज के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट।